हेलो दोस्तो मैं हुरेवी आपका दोस्त हमारे लोजिक टॉक्स यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है मेडिसीन और हेल्स से जूरी हुज जनकारी के लिए आप हमारे चैनल को जरू सस्काइब करें दोस्तो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे से जूरी हो जनकारी दवाव से रिलेटीव वीडियो आपको मेल जाएंगे आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं फैटी लीवर के उपर है टी लीवर होते क्यों किस कारण मस होते हैं और इसके लच्षन क्या है कैसे जानेंगे कि हमारे फैटी पेज़ा सोगंदुरALK साहिके तो हमारे विडियो से और नोटी क्ताइए कने सब्सक्राइब मुश् nenhuma क्योंकि अुच्छान में पता होता है ज्यादा खराब हो जाने के बाद बीमारी का पता चलता है चलिए आज इस पीडियों में हम लोग सबसे पहले इसके लच्छन के बारे में जाते हैं हैटी लीवर होने के बाद पेट के दाय भाग के उपरी हिस्शे में दर्द हलका हलका, दर्द महसुस होने लगता है सरीर का वजन कमने लगता, कमजोरी महसूस होता है, ठकावट महसूस होता है, आखो और थ्वचा में पीला पन दिखाई देने लगता है, वजन सही से हजम नहीं होता है, जिसके वज़े से एसीडिटी होने लगता है, पेट में सूजन हो जाता है, ठकान कमजोरी, पेट में ब प्रामर्स की जरूरी है हमें जीवन सेली में कुछ बदलाव करना होता है और खान पान में कुछ बदलाव करके इसके उपर कंट्रोल किया जा सकता है बच्चों में भी हो जाता है बच्चों में फैटी लिवर बहुत कम देखा जाता है और बच्चों में फैटी लिवर के बा के मोटापे से ज्यादा धिल्दी वच्छा मोटा होगी है बच्छा तो उसमें कभी-कभी देखने को मुझता है है एक लिवर होने के किस कारण बस होता है यह जानना जरूरी है है किसे पहले अधिया और पिने वाले लोगों में और गुशलोगों मोटापा की वह यह यहां में van कि और अधिजिय गुटियों को बशनरी है कि पयसेनल को भी और दिखाई दवायां अंटिवाइटिक दवाईयां नबय समय तक किस्तमाल में लाने से भी हमारे फैटी लिवर को पीने के पानी में ख्लोरिन की अत्याधिक मात्रा फैटी लिवर होने का कारण बंसता वाइरल हेटाइड की वज़े से भी हो सकते इसे बचाओ के लिए हमें राजे फल और सब्जियों को अपने भोजन में सामिल करें फैटी और सफेद चीनी का पर्योग हमें बिल्कुल बंद कर देना चाहिए अलकोहल या सराब का सेवन बिल्कुल बंद कर दे भोजन में लहसुन को सामिल करें लहसुन में कुछ ऐसे गुन पाया जाते हैं जो हमारे सरीर में फैट को जमा होने से रुखा ग्रीन टी का सेवन करें लीवर में जमा फैट को कम किया जा सकता है ग्रीन टी से भोजन सही समय पर करें तले भूने और जंग फूड का सेवन करना छोड़ दे सबजियों का ज्यादा सेवन करें जैसे सबजी में पालक, ब्रोकली, करेला, लौकी, थिंडा, तोरी, गाजर, चुकंदर, प्याज, अ द्रग और अंकृत अनाज थाएं इसे हमें फैटी लीवर होने से बचाता है राजमा, सफेद चना, काली दाल का सेवन बहुत कम करना चाहिए मूंग दाल और मसूर दाल का सेवन करना बहुत ही फायदेमन होता है फैटी लीवर मक्षन, चिप्सकेक, पीजा, मिठाई, चीन बच्चों को मिठा खाने से बचाना चाहिए बच्चों को मिठा खाने बंद करें रिशेदार फल और सब्सक्राइब का सेवन करा है तारीरिक, दोर्धू, योगा, ब्याम, बच्चों को करा है धन्यवाद दोस्तों यह थी हमारी फैटी लीवर के उपर में छोटी सी जैंक पाइए यह वीडियो आपको पैसे लगया आपको बने के जुरूरत है वीडियो अच्छा लागा तो लाइक और शेर कीजिए जुरूरत बन लोगों के सांद शेर कीजिए आप से मिलते एक नए वीडियो बचाहिए